असलाम आलेकुम मैं ओसम वीवर्स वेलकम बेक टू फास अल्टिमेट चैनल उमीद है आप सब टीक होंगे और आपकी दुआउसे मैं भी बिल्कुल टीक ठाक हो तो वीवर्स आज की वीडियो में मैं आपको कुकिंग कोई रेसिपी नहीं देने वाली हूँ आज हम जाएंगे गूमने पिनने के लिए तो चले चलते हैं थोड़ी सी शॉपिंग करते हैं और रास्ते में थोड़ी सी घपशक भी लगाते हैं यहां आस्ट्रेलिया में आल्मोस्ट सेवन टू एट मन्स से लोगडाउन चल रहा था और बहुत ही सख्त रिस्ट्रिक्शन्स थी यहां पे लिमिटेड शॉप्स यहां पे खुले थे बस आप जस्ट ग्रोस्री करने के लिए जा सकते थे बाकी शॉपिंग कुछ भी नहीं और जब आप उनलाइन मंगवाते थे उनलाइन क्या होता था एक महीने बाद आपको वो चीज़ मिलती थी तो आज मुझे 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 मिला है कि मैं शॉपिंग करू तो मैंने कहा है चले अपने वीवर्स को भी अपने साथ लेके चलते हैं और यहां पे क्रिस्मि होती है तो जबरदस्ती सेल भी लगी होगी तो चले देखते हैं कि क्या सुरते हाल है इनके मॉल्स के क्योंकि यह बहुत ही जबरदस्त मॉल्स को सजाते हैं तो आपको इनकी सजावट भी दिखा देते हैं साथ में कितने जबर्दस तरीके से इन लोगों ने गिफ्ट बॉक्सेस रेडी किये हैं और साथ में ट्रीस की सजावट को देखे वावा देखके बजा आ गया सबसे पहले मैं मायर्ज जाओंगी मायर्ज में इस ले जा रही है क्योंकि मुझे कमफर्टिबल से शूज लेने है तो यहाँ पर मैं आपको इनकी शूस कलेक्शन भी दिखा दूँगी और साथ में मैंने क्रोस बेग भी लेना है ना मुबाइल के लिए तो सबसे पहले मैं शूस कलेक्शन आपको दिखाती हूँ मैं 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 आप मुझे बताए ना इन थीनों मैं से यह वारे आपको पसंद है यह वाले अच्छे चले मैं चेक करती हूँ ना यह कौन से साइज है अच्छा मुझे पताए कौन सा कलर अच्छा लग रहा है सबर करें यह दूसरे तो ट्राइक करूँ ना तो मेरे प्यारे वीवर्ड्स मुझे यह वाले शूस जो है यह फ्लेट शूस मुझे बहुत कमफर्टिबल लगे तो मैंने यह पर्चेस कर लिए मेरे हस्बंड को वह फॉन कलर पसंद था लेकिन यह उससे काफी कमफर्टिबल थे बागी लगता है मेरी तो मैंने कहा चोड़ा पर्स ले लिए पर्स ले लूँ क्योंकि जब बाहर जाती हूं तो यह हैवी बेखs जो है नहीं इंठासकती हूं मैंने यह अनु प्रस ले लेती हूं चले अब मेरे लिए पर्स ले, मुझे क्रोस बेग शाई है, इसमें देखें आपको कौन सा पसंद है, मुझे जस्ट मुबाइल रखने के लिए चाहिए, यह अदर देखें ब्राउन कालर, प्यारी वीवर्स, मेरे हस्बन ने मेरे लिए एक प्यारा सा क्रोस बेग ले लिया ह अब यहां से चलते हैं और दूसरे शॉप में थोड़ी सी शॉपिंग कर लेते हैं अच्छी सी अपनी हस्बिण के लिए ठीकए तो वीवर्स यहाँ पे मैं अपने हस्बेंड के लिए थोड़ी शॉपिंग कर रही हूँ तो मेरे हस्बेंड को यह वाला सूट बहुत पसंद आया है तो वो अपने पेसो से ले रहे हैं मैं उनकी लिए नहीं ले रही हूँ तो अच्छा यह वाला ड्रेस आपको पसंद आया जबर्दस जबर्दस को मिनेशन है अच्छा चले जली जली लेते हैं फिर थोड़ी किशन की शॉपिंग करते हैं तो वीवर्ड अब मैं आ गई हूँ कोकिंग स्टोर यहां पे मैं कुछ किचन यूटेंशल्स ले रही हूँ तो मैरी सारी शॉपिंग जो है वो कंप्लिट हो चुकी है तो दोस्तो इतनी शॉपिंग करने के बाद और गूमने पेढ़ने के बाद भूग तो लगनी आ है ना यहाँ पे एक शोप है टूटी फूटी फूटी वहाँ पे फ्रोजन योगर्ट मिलता है हम जब भी यहाँ पे आते हैं शॉपिंग करने के लिए यह फ्रोजन योगर्ट मस्ट हम लेते हैं तो चले आज भी अपने लिए फ्रोजन योगर्ट लेते हैं और आपको भी दिखाते हैं तो चले वीवर्ड अप चलने का टाइम आ गया है यहाँ पे हमने काफी शॉपिंग कर ली काफी मज़े कर ली है और आप मुझे कमिट बॉक्स में मस्ट बताए कि आपको आज की वीडियो कैसी लेगी आपको मज़ा आया के नहीं हम गर पहुंच चुके हैं और यह देखे मैडम बिली मेरा वेट कर रही है इसका यही स्पेसिफिक टाइम होता है खाने का रोजाना यह आती है और मैं इसको इसी टाइम खाना किलाती हूँ तो चले मैं इसको खाना किला देती हूँ और आपको अपनी शॉपिंग जो है वो थोड़ी डिटेल में दिखा देती हूँ ठीक है लेकि इसमें काफी कलर से ओफवाइट कलर भी था लेकिन जब मैं वहां पहुंची तो सिर्फ मुझे यही कलर मिला और यह लास्ट पेयर ता अच्छा काफी कमफर्टिबल है मैंने वहां पे ट्राइ किये तो इसलिए मैंने यह वाले शूज लिए वरना मेरे हस्बिंड को वो दूसरे कलर के पिंक कलर की शूज पसंते हैं और साथ में मैंने यह क्रोस बेक लिया है यह जस्ट मॉबाइल रखने के लिए क्योंकि मैं बड़े बड़े बेक्स जो है वो नहीं उटा सकती हूं मैंने का चलो जब बाहर जाओं तो यह चोटा सा पर्स अपने साथ लेके जाओंगी इसमें मैं मॉबाइल भी रख सकती हूं और साथ में यह देखें काफी स्पेस है इसमें यह स्पेस देखें आप और यहां पे कार्ड्स वगएर भी आप रख सकते हैं मेडिकेयर कार्ड आपका पासपोर्ट हुआ आपका आईडी कार्ड जितने भी कार्ड्स हैं और कुछ कोस्मेडिक्स वगेरा भी अगर लिप्स्टिक वगेरा या लिप बाम यहां पर हम रख सकते हैं साथ में साथ में मैंने कुछ किचिन यूटेंशल यह यह देखें यह मैंने लिया है वेजिटेबल स्लाइसर यह इस शेप में जिस तरह यह चिप्स बने हुए है ना वेजिटेबल्स को काटेगा डिश ब्रश मैंने लिया है चुके मैं ज्यादा तर नॉन स्टिक पैन्स यूज करती हूँ तो जब स्टेन वागेरा लग जाते हैं तो इस ब्रेश से वह इसली रिमूव हो जाते हैं स्पेचुला एक स्पेचुला मैंने लिया है साथ में ये है सिंक होल्डर तो ये थी मेरी आज की वीडियो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें मेरे वीडियो को शेयर करें और इंस्टा और फेस्बुक पे मुझे फॉलो करना ना बूले अपना बहुत ज़्यारा ख्याल रखें मिलत है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिस